दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बेहतर होंगे। और आपके सामने मैं आज एक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं। इस टॉपिक के बारे में मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि आज का टॉपिक क्या है। आज का जो टॉपिक है वो है कार्बन क्रेडिट्स। और कार्बन क्रेडिट्स टॉपिक क्यों हुआ, सबसे पहली बात तो हम इसी की करेंगे कि कार्बन क्रेडिट टॉपिक क्यों हुआ। कार्बन क्रेडिट टॉपिक आज का इसलिए है क्योंकि हमारा इंदौर शहर जो कि स्मार्ट सिटी है, उसने आपको मैं बता देता हूं कि लगभग पिछले साल 69 लाख रुपीस कमाए कार्बन क्रेडिट बेचकर। और अब क्या होगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, इस साल लगभग लगभग 8.34 करोड़ रुपीस कमाने हैं कार्बन क्रेडिट बेचकर इंदौर को, मोस्ट आईएमपी है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि कार्बन क्रेडिट बेच कहां रहा है, ये कार्बन क्रेडिट इंदौर बेच कहां रहा है, तो इसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि ये क्या है, यूरोपियन मार्केट में या तो हम बेच सकते हैं या तो हम दूसरे अपने डिस्ट्रिक्ट या दूसरे संभागों को भी या अपने देश के किसी अलग पोर्शन को भी बेच सकते हैं कार्बन क्रेडिट। और इंदौर इसमें अभी मध्य प्रदेश में सबसे आगे है इंदौर नगर निगम, इसलिए हम बात करेंगे कार्बन क्रेडिट की, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज के लिए। चलिए तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, कुछ लाइनों के साथ लेक्चर की स्टार्ट करते हैं। अंजाम को पहुंचूंगा मैं, अंजाम से पहले खुद मेरी कहानी भी सुनाएगा कोई और, ठीक है। मतलब क्या है, हम इतनी मेहनत करेंगे कि अपने अंजाम में पहुंचेंगे और कोई और कहेगा कि हाँ इनकी तरह बनते हैं। आइए इसी तैयारी के साथ स्टार्ट करते हैं अपने पीएससी की तैयारी को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं आज का लेक्चर, ठीक है। चलिए आज के लेक्चर में क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कार्बन क्रेडिट क्या है, हवा साफ करने या व्यापार कैसे का ये व्यापार कैसे चलता है, हवा साफ करने का ये व्यापार कैसे चलता है, ये समझेंगे। लेकिन उससे पहले अपन जानते हैं कि एयर पॉल्यूशन को कम करने का मिडवे कार्बन क्रेडिट कैसे बना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और ये देखते हैं कि आखिर ये मिडवे कैसे आया हमारे पास, ठीक है। चलिए सबसे पहले हवा की खराबी का इलाज है कार्बन क्रेडिट। तो होता क्या है, देखिए घंटी बजी है, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें जितना ज्यादा हो सके। तो देखिए रसायन की भाषा में, केमिस्ट्री की लैंग्वेज में जितने भी लिविंग ऑर्गन्स हैं उनके अंदर कार्बन है, ठीक है। और इस यूनिवर्स में पाई जाती है हर में जितने भी चीजें हैं, पेट्रोल, डीजल, कोयला, फॉसिल फ्यूल, ठीक है, हर जगह की जो केमिस्ट्री होती है सब फॉसिल फ्यूल में क्या है, असल में हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। और हाइड्रोकार्बन कार्बन के अलग-अलग कंपोजिशन वाले कंपाउंड्स हैं, ठीक है। हर किसी लिविंग थिंग में ये चीजें हैं। इतनी बात आपके समझ में आ गई। अगर आपको ये बात समझ में आ गई, ध्यान रखिएगा मेंस में भी पूछ सकता है और प्री के अंदर भी। तो अगली बात अपन बात करते हैं कि हमें क्या करना है, पारंपरिक फॉसिल फ्यूल्स जब जलेंगे तो कार्बन रिलीज होगा। मतलब फॉसिल फ्यूल का मतलब क्या है? पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ऐसे जो फ्यूल्स हैं उनको हम कहते हैं फॉसिल फ्यूल, जीवाश्म ईंधन। अब जब जीवाश्म ईंधन जलेंगे तो क्या रिलीज होगा? कार्बन। और वो किस फॉर्म में होता है? ग्रीन हाउस गैसेस के फॉर्म में, जैसे carbon dioxide, carbon monoxide, nitrous oxide, ये सब। और ये पॉल्यूटेंट का काम करते हैं हमारे यहाँ, ठीक है। जब वो क्या होंगे, जलेंगे तो क्या करेंगे? पॉल्यूटेंट का काम करेंगे। तो अब इसका क्या इलाज है, चलिए आपको मैं बताता हूँ। तो हमें क्या है, एयर पॉल्यूशन को रोकने के तरीके, हम तीन तरीके की बात करते हैं। मेंस के अंदर भी आ सकता है, प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि पूछ लेगा कि कौन सा तरीका नहीं है पॉल्यूशन को कंट्रोल करने का। तो पहला है कि इंडस्ट्री पूरी तरह बंद कर दी जाए, लेकिन ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है क्या? नहीं। अगला है उद्योगों को पूरी तरह से फ्यूल पर ले जाया जाए जिससे प्रदूषण ना हो, ऐसे फ्यूल पर ले जाया जाए जिसमें प्रदूषण ना हो, और यह भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब अगर सारे जो हमारे संसाधन हैं वो अक्षय ऊर्जा संसाधनों से चले तो हो सकता है कार्बन एमिशन कैसा हो जाए, जीरो हो सकता है, जिसके लिए हम काम कर रहे हैं। सोलर, हमारा हमने ऑर्गेनाइजेशन बना रखा है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, अभी उस पर भी मैं पूरा वीडियो लाऊँगा। और क्या होगा, कार्बन एमिशन जीरो किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल अभी बहुत दूर हमें जाना है। मतलब दूसरा जो सॉल्यूशन है उस पर हम काम कर सकते हैं, सोलर एनर्जी के सेक्टर में हम आगे बढ़ सकते हैं। तो अब क्या हुआ, नवंबर 2021 में यूनिसेफ यूएनएफसीसी के तहत, यूएनएफसीसी कब बना मुझे बताइएगा जरा कमेंट बॉक्स में। कॉप 26 की कॉन्फ्रेंस में पीएम मोदी ने कहा था कि 2070 तक इंडिया 2070 तक कार्बन एमिशन जीरो कर देगा और इसके लिए हम काम आज से चालू कर देंगे। तो ये देखिए एक प्री का क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। आपसे ये पूछा जा सकता है कि मोदी जी ने कार्बन एमिशन जीरो करने का टारगेट कब का रखा है, तो ध्यान रखिएगा 2070 तक का, और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट भी है 2017 तक। मेंस में तो कार्बन क्रेडिट सीधा पूछ सकता है। अब अगली बात है, ध्यान रखिएगा मोदी जी ने ऐसा क्यों बोला, तो आपको मैं बता दूँ पर्यावरण के लिए एक बनता है क्रुजनेट वक्र। शुरू में ये क्रुजनेट वक्र जैसा कुछ मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ देखिएगा ये धीरे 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 पहले पॉल्यूशन बढ़ेगा, पर जब इंडस्ट्रियलाइजेशन पूरी तरह हो जाएगा तो धीरे धीरे पॉल्यूशन लेवल कम होता जाएगा, और इसको हम कहते हैं पर्यावरण का क्रुजनेट वक्र। और यहाँ पे जो कंडीशन होगी इसकी उम्मीद मोदी जी ने 2070 में भारत के लिए कर रखी है कि कार्बन एमिशन हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इतनी बात आपके समझ में आ गई। तो चलिए अब बात करते हैं तीसरे माध्यम की, जो मध्यम मार्ग निकाला गया पहले और दूसरे के बीच का रास्ता, और वो था कार्बन क्रेडिट। कार्बन क्रेडिट क्या है?
इस तरीके से ना तो डेवलपमेंट रुकेगा और ना ही हवा और बदतर होगी। इसे हम समझते हैं कि आखिर कैसे होगा ये। आइए समझते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, क्योटो प्रोटोकॉल के तहत एनेक्स वन में शामिल किए गए जितने भी उद्योग औद्योगिक देशों को हरित गैसों के उत्सर्जन में दो, 2012 तक क्या थी, कमी लानी थी और उसे 1990 के स्तर तक ले जाना था। मतलब कितने की कमी करनी थी, 5.2 परसेंट की। बात समझ गए क्या? और इस हेतु उसके लिए उत्सर्जन लक्ष्य एवं सीमा निर्धारित की गई जिसकी प्रवृत्ति बाध्यकारी थी। मतलब यह कहा गया कि इतना आपको कम करना ही करना है, क्या हमें पॉल्यूशन इतना कम करना है, ठीक है, कार्बन का उतना उत्सर्जन, ग्रीन हाउस गैसेस का इतना एमिशन कम करना है। अब क्या हुआ, अब दूसरा उपाय इसका निकाला गया कि भैया ये लोगों ने टारगेट पूरा नहीं किया, तो इस प्रोटोकॉल के तहत लक्ष्य की प्राप्ति पर अतिरिक्त उपाय भी प्रस्तावित किया गया, जिसे बाजार आधारित तंत्र कहते हैं, मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म कहते हैं, जिसकी बात अब हम कार्बन क्रेडिट के रूप में करेंगे। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला है अंतरराष्ट्रीय उत्सर्जन व्यापार, इंटरनेशनल एमिशन ट्रेडिंग, आईईआर पूछा भी जा सकता है इसका फुल फॉर्म। अच्छा, अगला है स्वच्छ विकास तंत्र, क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, सीडीएम बोलते हैं इसको। अगला है ज्वाइंट इंप्लीमेंटेशन, संयुक्त क्रियान्वयन। ये तीनों उपाय हस्ताक्षरकर्ता देशों के उत्सर्जन में कटौती के प्रयास को लचीला बनाने के लिए किए गए हैं। मतलब क्या है, जिन लोगों ने इस एग्रीमेंट में सिग्नेचर किया है उनसे ये कहा गया है कि भैया इन तीनों तरीकों को अपनाते हैं हम, अंतरराष्ट्रीय उत्सर्जन, इंटरनेशनल एमिशन और क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म और ज्वाइंट इंप्लीमेंटेशन के थ्रू हम कार्बन ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन क्या करते हैं, कम करते हैं। बात समझ गए? चलिए तो अब हम बात करते हैं अब ग्रीन हाउस एमिशन को कम करने और ज्यादा करने की बात पर। तो भैया कार्बन क्रेडिट कैसे बेचा जाता है, क्या किया जाता है और अब वो कम कैसे होगा उन तीन मेथड से, ठीक है, आपको मैंने बताई थी ना तीन मेथड्स। चलिए तो कार्बन क्रेडिट क्या है? कार्बन क्रेडिट एक, ये एकदम थ्री मार्कर के अंदर अगर आए तो एज इट इज छाप दीजिएगा, और प्री के अंदर पूछ लेता है, तीन डेफिनेशन लिखी रहती है, विच वन इज करेक्ट, कौन सी सही है। तो कार्बन क्रेडिट एक व्यापार योग्य प्रमाण पत्र या आज्ञा आज्ञा है जो धारक को एक टन कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक तापमान क्षमता के बराबर अन्य हरित गृह गैसों जिनकी मात्रा एक टन में सीओ के बराबर हो उत्सर्जन का अधिकार देता है। मतलब क्या है, देखिए ये कार्बन साइकिल है हमारा। अब इसकी कैसे ये रोल प्ले करेगा हमारा कार्बन साइकिल कार्बन क्रेडिट पे। पहले कार्बन क्रेडिट को समझिएगा कि कार्बन क्रेडिट अगर कोई परचेज करता है किसी से, सपोज दैट मेरे से किसी दूसरे भाई ने, मेरे दोस्त ने परचेज कर लिया कार्बन क्रेडिट, अब उसने जितना कार्बन क्रेडिट परचेज किया मेरे से उतना कार्बन उसे उत्सर्जन करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है।
कैसे हो जाता है ये मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। चलिए आपको बताता हूं ये कैसे होता है। अब जैसे देखिए, किसी भी संस्था को हम टारगेट दे देते हैं कि आपको इतना ही ग्रीन हाउस गैस क्या करना है, एमिट करना है, ठीक है। मानक स्तर से कम अगर कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन करता है कोई, जैसे सपोज दैट मुझे बोला गया कि आप सपोज दैट 10 यूनिट क्या कर सकते हो, कार्बन डाइऑक्साइड एमिट कर सकते हो। मैंने कितनी एमिट की, 5 यूनिट। अब मेरे पास कार्बन क्रेडिट कितना बच गया, 5 यूनिट। अब किसी और कंपनी को कितनी यूनिट, कितना एमिट कर सकती थी वो, 10। कितने यूनिट एमिट कर सकती थी, 10। अब उसने कर दिया 15। अब वो क्या करेगी, 5 कहां से खरीदेगी, तो देखिए मेरे पास 5 बचे हैं, तो वो हमसे 5 खरीद लेगी कार्बन क्रेडिट, और हमको क्या मिल जाएगा, फंड मिल जाएगा। इस फंड का यूज मैं कहां कर लूंगा भाई, चाहे या तो अपने डेवलपमेंट में कर लूं, अपने इंडस्ट्री के डेवलपमेंट में कर लूं, क्योंकि मैंने कार्बन के एमिशन को कम किया है ऑलरेडी और उससे मेरी इनकम हुई है। और इन्होंने क्या किया, कार्बन एमिशन ज्यादा किया, इसलिए हमसे वो परचेज कर लिया। तो भैया देखिए टोटल मिला के एमिट कितना हुआ, 15 उनका, 5 मेरा, 20। 15 उन्होंने ज्यादा किया था, 5 ज्यादा किया था, 5 हमसे खरीद लिया, 5 हमारा बचा था। तो इसमें क्या हुआ, जितना हमें, जितना हमने टारगेट किया था कि इतना ही एमिशन होना चाहिए कार्बन का, उतना ही होता है। अब देखिएगा यूएनएफसीसी के तहत क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत हस्ताक्षरकर्ता जलवायु देशों ने 2012 तक लक्ष्य को पूरा करने हेतु सार्वजनिक और निजी कंपनियों होत सीएचजी, सीएचजी मतलब होता है ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन के लिए नियम बनाया। इस प्रकार कंपनी के सामने उत्सर्जन को दो तरीके से कम किया जा सकता है। गैस उत्सर्जन के नए नियम को प्राप्त करने हेतु जीएचजी, यहाँ ग्रीन हाउस गैस में कमी लाने के लिए नई प्रौद्योगिकी वर्तमान प्रौद्योगिकी के बदले उन्नत प्रौद्योगिकी प्रयोग करें। मतलब क्या है भैया, देखिए समझना जो मैं कह रहा हूं, हम दो तरीके हैं हमारे पास, या तो हम न्यू टेक्नोलॉजी का यूज करें और अपने कार्बन एमिशन के लेवल को कम करें, अथवा क्या करो, विकासशील देशों से संपर्क करो। विकासशील देशों से संपर्क क्यों करो भाई, विकासशील देशों से संपर्क इसलिए करो क्योंकि उनके पास कार्बन क्रेडिट है। उनके पास क्या है, कार्बन क्रेडिट है, तो कार्बन क्रेडिट आप परचेज कर सकते हैं। चलिए तो बात करते हैं, भारत क्योटो प्रोटोकॉल के नॉन एनेक्स का देश है, एक विकास तंत्र सीडीएम में भाग लेता है। सीडीएम का ढांचा किस प्रकार काम करता है ये देख लेते हैं अपन। विकासशील देश और भारतीय परिदृश्य की बात कर रहे हैं हम कार्बन क्रेडिट को लेके। सीडीएम का ढांचा इस प्रकार तैयार किया जाता है कि विकसित देश अपने उत्सर्जन कटौती हेतु विकासशील देशों में मूल्य प्रभावी परिवेश चला सकें, जिससे विकासशील देश भी प्रोटोकॉल के मकसद को पूरा करने में भागीदार बने। मतलब क्या है, विकासशील देश के पास क्रेडिट बचा है तो वो किसको बेच दे, विकासशील देश के पास अगर क्रेडिट बचा है तो विकसित देशों को बेच दे। हालाँकि विकासशील देशों के कार्बन क्रेडिट सिर्फ़ एक ही विकसित देश में कंपनियों को हस्तांतरित किया जा सकता है। मतलब विकासशील देश एक देश के अंदर क्या करेगा, एक ही कंपनी को क्या करेगा, बेच पाएगा। विकासशील देश जैसे चीन, भारत कार्बन क्रेडिट बड़े विक्रेता के रूप में उभर कर आए हैं। ये लोग क्या करते हैं, अपने कार्बन की एमिशन की रेट को कम करते हैं और उसके बदले में इनको क्या मिलता है, पैसा मिलता है। विकासशील देशों को सीडीएम द्वारा पूंजी एवं प्रौद्योगिकी लाभ है, साथ ही उन्हें क्या करना है, सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन विशाल व्यापारिक अवसर जो है ये देता है। मकसद क्या है, सीडीएम के द्वारा क्या होता है, पूंजी और प्रौद्योगिकी का लाभ मिलता है। इससे क्या होता है, सीईआर होता है, सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन। मतलब क्या है, सर्टिफाई हो गया कि इतने ही हम क्या करेंगे, इतना ही उद्योग से कार्बन उत्सर्जित करेंगे, इससे ज्यादा नहीं। भारत कार्बन क्रेडिट के सबसे बड़े खरीदार कौन है भारत से, यूरोपीय देश है। उसके बाद कौन, जापान। भारत से कार्बन क्रेडिट कौन कितना खरीदता है, तो भैया ध्यान रखिएगा, सबसे पहले यूरोपीय देश, फिर जापान और फिर ऑस्ट्रेलिया। भारत से क्या लेते हैं, कार्बन क्रेडिट खरीदते हैं। मेरे समझ में आपको इतनी बात समझ में आ गई, कार्बन क्रेडिट कैसे खरीदा जा रहा है, सीडीएम क्या है, इसका ढांचा क्यों बनाया गया। और अपन बात करते हैं कि कार्बन क्रेडिट हेतु वैश्विक बाजार मंच कौन-कौन से हैं। ये भी आपसे थ्री मार्कर या तो प्री के अंदर पूछा जा सकता है, तो मैं आपको बता देता हूं। शिकागो क्लाइमेट एक्सचेंज एक ये है, multi commodity exchange of India MCX एक ये है, यूरोपियन क्लाइमेट एक्सचेंज एक ये है, और Nord Pool Norway Sweden Denmark Finland एक ये है। इसके माध्यम से आप अपने कार्बन क्रेडिट को बेच और खरीद सकते हैं। अगली बात क्या है, कार्बन क्रेडिट के लाभ क्या-क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उन कंपनियों को बेहतर प्रौद्योगिकी का लाभ जो सीईआर का कर रही है, मतलब क्या है भैया ध्यान रखिए, कार्बन क्रेडिट क्या कर रहे हो आप, कम एमिट कर रहे हो, तो उसका लाभ किसको मिलना चाहिए भैया, जो कंपनी कम एमिट कर रही है उसको। विकसित देशों से विकासशील देश जो सीईआर उत्सर्जन का देश में प्रौद्योगिकी हस्तांतरण से क्या होगा, इससे क्या होगा भैया, देश में अगर प्रौद्योगिकी हस्तांतरण करेंगे तो विकासशील देशों में निम्न मूल्य संरचना के कारण क्या होगा, विकासशील देशों में कोई भी चीज को स्टेब्लिश करना है तो सस्ती हो जाती है, है ना, तो वहाँ नई टेक्नोलॉजी भी आ जाएगी और तकनीक आसानी से हस्तांतरित भी हो जाएगी। विकासशील देशों में विदेशी निवेश होगा, ठीक है, स्वच्छ प्रौद्योगिकी का विकास होगा, क्लीन एनवायरमेंट, क्लीन प्रौद्योगिकी का मतलब होता है टेक्नोलॉजी, तो क्या होगा, क्लीन टेक्नोलॉजी का एनवायरमेंट क्रिएट होगा विकासशील देशों के अंदर। विकासशील देशों में विदेशी निवेश के अतिरिक्त स्रोत जो स्वच्छ प्रौद्योगिकी के विकास में उत्प्रेरक का कार्य करेंगे। मतलब हमें सिर्फ निवेश की तरफ नहीं देखना, हमें तो यह भी देखना है कि हम 10 पेड़ लगाएँगे, उससे हमें जो लाभ मिलेगा कार्बन क्रेडिट के रूप में, या हम एक इंडस्ट्री ऐसी लगा लेंगे जिसके हमें क्या मिल सकता है, जिसका हमें सीधा लाभ मिल सकता है, तो हम क्या करेंगे, इसकी तरफ भी, ग्रीन एनवायरनमेंट की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्या है, स्वच्छ प्रौद्योगिकी का विकास समपोषणी विकास को प्रेरित कर हरित गैसों में कटौती के कारण पर्यावरणीय लाभ देता है। भैया हमें क्या लगेगा कि भैया हमारी ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम हो तो हमें आमदनी भी होगी और हमारा एनवायरनमेंट भी क्लीन रहेगा। इतनी बात समझ गए। अब कार्बन ट्रेडिंग ये भी आ सकता है थ्री मार्कर के अंदर, तो ध्यान रखिएगा, और आपसे पूछा जा सकता है कहां पे, प्री के अंदर, तो ध्यान रखिएगा। क्रेडिट की खरीदी एवं बिक्री ही कार्बन ट्रेडिंग कहलाती है। काहे की, कार्बन क्रेडिट की, ये क्रेडिट जो लिखा है कार्बन क्रेडिट है, इसी की जो खरीद और बिक्री होगी यही कार्बन ट्रेडिंग कहलाती है। संस्था के अंदर अंतरराष्ट्रीय कारोबार के रूप में भी होता है। संयुक्त राष्ट्र एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी ने 1970 के दशक में कार्बन ट्रेडिंग थ्योरी दी थी। तो हमसे ये पूछा जा सकता है कि कार्बन ट्रेडिंग थ्योरी दी किसने, तो ध्यान रखिएगा यूएन के एनवायरमेंट प्रोटेक्शन यूएनईपी, इसने दी थी सबसे पहले 1970 में कार्बन ट्रेडिंग की थ्योरी। इसका उद्देश्य क्या था, इसका लक्ष्य क्या था, कार्बन के उत्सर्जन को कार्बन के उत्सर्जन को कम करना, इसके लिए उद्योगों को प्रोत्साहित करना तथा प्रोटोकॉल के बाद विश्व के सभी राष्ट्रों ने इस पर अमल करना शुरू कर दिया। कौन से प्रोटोकॉल के बाद? क्योटो प्रोटोकॉल के बाद। मेरी बात समझ गए क्या? चलिए, यहां प्रोटोकॉल बस लिखा है, मैंने आपको बता दिया क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। तो आपको कार्बन क्रेडिट समझ में आ गया होगा जहां तक मेरे समझ में आ रहा है, और कार्बन ट्रेडिंग भी, कार्बन क्रेडिट को खरीदना और बेचना आसान शब्दों में कार्बन ट्रेडिंग कहलाता है, ठीक है। अब आपको मैं बता देता हूं कि आपसे मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, उन क्वेश्चंस के आपको जवाब देने हैं। उसके पहले हमारी टेस्ट सीरीज है स्पर्धा नाम की, आप उसको ज्वाइन करें। टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने से आपको नए नए क्वेश्चंस मिलेंगे। अगली बात क्या है कि हम मैंने करंट अफेयर के लिए एक अलग से बैच चालू किया है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और हिंदी भाषा मेंस के लिए भी सब्जेक्ट मैंने लॉन्च किया है अपने ईरा इंस्टीट्यूट के ऐप में, जिसे हिंदी पढ़नी हो तो वो पढ़ सकता है, जिसे करंट अफेयर का होलिस्टिक डायमेंशन कवर करना हो उससे रिलेटेड सारे डायमेंशंस को कवर किया है हमने ईरा इंस्टीट्यूट के ऐप में। ऐप का डिस्क्रिप्शन मैं आपको कहां दे रखूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप की लिंक भी रहेगी, टेलीग्राम लिंक भी रहेगी, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ सकते हैं। रोज क्विज होता है, आप उससे जुड़िए और लाइक सब्सक्राइब शेयर करना है। उसके पहले अब मैं आपसे क्वेश्चंस की बात करता हूं। देखिए, आप हमारे संदर्भ से जुड़ेंगे और संकल्प से जुड़ेंगे। संकल्प हमारा हिंदी का, जो हमने हिंदी सब्जेक्ट हिंदी भाषा के लिए बैच लॉन्च किया है और संदर्भ जो हमने करंट अफेयर के लिए किया है। दोनों के डायमेंशंस बहुत अच्छे हैं, आप पढ़ें, हमारे साथ जुड़ें और ज्वाइन करें, आपको बहुत लाभ होगा। अब बात करते हैं हम क्वेश्चंस की, जो मुझे लगता है MPPSC के अंदर आएँगे, क्योंकि अभी न्यू फॉरेस्ट रिपोर्ट आई है। फॉरेस्ट पॉलिसी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। देखिए घंटी बजी, मैंने तो नहीं बोला, घंटी ने बोला है, ठीक है। तो आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है। अधिकतम कार्बन स्टॉक किस देश में है? मैक्सिमम कार्बन क्रेडिट किस देश में है? पहला क्वेश्चन ये है। मध्य प्रदेश का कार्बन स्टॉक में स्थान बताइए। भैया हमारे पास कार्बन क्रेडिट कितना है, आप हमें बताइए, थिंक अबाउट इट। और अगली बात, एक क्वेश्चन और ऐड करता हूं, भारत के अंदर कार्बन क्रेडिट सबसे ज्यादा किस राज्य के पास है? अगर आपने मेरी फॉरेस्ट रिपोर्ट को बहुत ध्यान से पढ़ा होगा तो इन क्वेश्चंस के जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे पाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कार्बन क्रेडिट से जुड़ा संपूर्ण लेक्चर समझ में आया होगा, इसलिए लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए और शेयर करते रहिए। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thank you, thank you very much.